साथियों, आज की इस वीडियो में हम nipun bharat प्रशिक्षण भाषा की दक्षता सुनना के आकलन भाग को हल करेंगे। तो इस प्रशिक्षण में सबसे पहला प्रश्न है, कब माने कि बच्चों को सुनने का कौशल विकसित हो गया है? तो यहाँ पर चार विकल्प हैं। तो यहाँ पर पहला, दूसरा और तीसरा सही है। तो सही आंसर है option three, first, second, third. Next, भाषा कक्षा में अगर शिक्षिका द्वारा शुरुआती स्तर पर ध्वनियों के साथ नियमित और विभिन्न प्रकार के प्रयास नहीं किया जाता है तो ऑप्शन टू, वर्तनी बनाने और लिखने में कठिनाई होगी। नेक्स्ट, बुनियादी स्तर पर भाषा की कक्षा में प्रतिदिन सुनने की किस तरह की गतिविधियों पर ध्यान देना चाहिए? तो यहाँ पर आएगा मौखिक। नेक्स्ट, हमारे दैनिक जीवन में सर्वाधिक प्रयुक्त किया जाने वाला कौशल है सुनना बोलना। नेक्स्ट, बुनियादी स्तर पर ध्वनियों की पहचान का उचित क्रम क्या है? तो यहाँ पर आपको क्रम बताना है। तो सही क्रम है यहाँ पर second, first, third and fourth. Next, प्राथमिक स्तर पर सुनने की क्षमता संवर्धन के लिए आप किन गतिविधियों को शिक्षण में सम्मिलित नहीं करेंगे? तो ऑप्शन टू, भाषा वैज्ञानिक तथ्यों को स्पष्ट करना। नेक्स्ट, कक्षा में शिक्षिका द्वारा अलग अलग ध्वनियाँ उत्पन्न करना और ध्वनियों को पहचान कर उन वस्तुओं के बारे में पूछना से संबंधित गतिविधि कराई जा रही है, शिक्षिका का उद्देश्य है। तो यहाँ पर ऑप्शन थ्री सही है, सुनकर अपेक्षित क्रिया करना। नेक्स्ट, प्राथमिक स्तर पर भाषा की कक्षा में सर्वाधिक प्रभावी शिक्षण युक्ति है। ऑप्शन वन सही है, बच्चों से विभिन्न संदर्भों में बातचीत करना। नेक्स्ट, शिक्षिका कक्षा में पहले कहानी एवं गीत जैसी गतिविधि के माध्यम से शिक्षण करती है, फिर धीरे धीरे बच्चों को वर्ण अक्षर की तरफ ले जाती है। वे ध्वनि की पहचान के किस चरण का अनुपालन कर रही है? तो यहाँ पर आएगा वाक्य, शब्द, शब्दांश, वर्ण। नेक्स्ट, प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है भाषा का व्याकरण सिखाना। तो यहाँ पर हमने कुल दस प्रश्न हल किए हैं। अब हम इसे सबमिट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा स्कोर दस में से दस आया है। अगर आपको हमारा ये प्रयास पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए हमारे चैनल।